Hello friends, welcome to my channel VJINVESTMENT। दोस्तों, आज के इस video में हम देखेंगे कि आजकल शुगर स्टॉक्स जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये किस वजह से परफॉर्म कर रहे हैं? शुगर स्टॉक्स अगर अपने पास नहीं है तो क्या इस लेवल पर बाय किए जा सकते हैं, या फिर अपने पोर्टफोलियो में शुगर स्टॉक्स है तो क्या प्रॉफिट बुक किया जाए या इसे होल्ड किया जाए। साथ ही हम इनके चार्ट्स भी चेक करेंगे, इनके फंडामेंटल्स भी चेक करेंगे और देखेंगे कि क्यों rally चल रही है शुगर स्टॉक में और ये कब तक चल सकती है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं शुगर स्टॉक्स काफ़ी डिटेल्स में। तो दोस्तों, हम सबसे पहले चेक करेंगे कि शुगर स्टॉक में rally क्यों चल रही है, इसका मेन रीज़न क्या है। इसके साथ ही हम इसके फंडामेंटल्स, टेक्निकल्स और चार्ट्स भी चेक करेंगे कि ये सिर्फ न्यूज़ बेस्ड चल रहे हैं या आगे लॉन्ग टर्म के लिए चल सकते हैं। कुल पाँच रीज़न की वजह से शुगर सेक्टर में rally चल रही है। इसमें सबसे मेन रीज़न है shortfall in global sugar production. मतलब ब्राज़ील और थाईलैंड ये जो है ये दुनिया के सबसे बड़े एक्सपोर्टर है शुगर के। यहाँ पर दुनिया की सबसे ज़्यादा शुगर प्रोडक्शन की जाती है। मौसम ख़राब होने की वजह से पिछले साल के मुकाबले इस साल इनका शुगर प्रोडक्शन जो है वो 35% से कम हुआ है। डिमांड सेम है लेकिन प्रोडक्शन कम है। इसी वजह से भारतीय एक्सपोर्टर जो है उनके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अपना शुगर स्टॉक जो है वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। डिमांड ज़्यादा रहने की वजह से और प्रोडक्शन कम रहने की वजह से शुगर प्राइस ये जो है ये बढ़ सकती है। अब जैसे कि हम देख रहे हैं कि शुगर में शॉर्टफॉल है लेकिन डिमांड सेम है, इस वजह से शुगर की प्राइस जो है वो बढ़ सकती है। और प्राइस बढ़ेगी तो अपनी जो भारतीय कंपनियां हैं जिनके पास सरप्लस इन्वेंट्री है उनके जो है प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे और इनका डेप्ट भी कम हो सकता है। मतलब ये कंपनियों के प्रॉफिट में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। अगले दो से तीन क्वार्टर इनके रिजल्ट्स भी अच्छे आने के चांसेस है। शुगर मैन्युफैक्चरर जो है वो ओ एम सीज कंपनी को ethanol जो है वो सप्लाई करते हैं और गवर्नमेंट इसको 20% तक बढ़ा सकती है 2025 तक। तो इसका मतलब ये है कि ethanol की जो डिमांड है वो 20% से बढ़ सकती है 2025 तक, तो ethanol की डिमांड भी बढ़ जाएगी। तो ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है शुगर मैन्युफैक्चरर के लिए कि अपने जो है वो इनकम बढ़ाने का और अपनी कंपनीज जो है वो प्रॉफिट में लाने का। तो ethanol, डोमेस्टिक फैक्टर्स, इसके साथ ही इंटरनेशनल फैक्टर्स को देखें तो अगले एक से दो क्वार्टर जो है इनके रिजल्ट्स अच्छे रहने के चांसेस है। इसी वजह से आप इन कंपनियों में इन्वेस्टेड रह सकते हैं। अब हम इसी सेक्टर में से जिन कंपनियों को ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है उनके चार्ट्स चेक करेंगे। दोस्तों, इनमें से कुछ चार्ट्स तो ऐसे भी हैं जिन्होंने 12 साल के बाद ब्रेकआउट्स दिए हैं। तो चलिए चेक करते हैं इन कंपनियों के चार्ट्स। तो दोस्तों, अब हम चेक करेंगे बलरामपुर चीनी के चार्ट्स। ये चार्ट्स हम लाइफ टाइम वाले चार्ट्स जो है वो चेक करेंगे। इस चार्ट्स पर आप देख सकते हैं कि इसने 12 साल के बाद ब्रेकआउट दिया है। अगर 12 साल के बाद ये स्टॉक ब्रेकआउट दे रहे हैं तो इसका डेफिनेटली कुछ ना कुछ रीज़न तो है। अब हम चेक करेंगे इसके चार्ट्स को।
आप देख सकते हैं कि 2005 में बलरामपुर चीनी ने 750 का हाई लगाया था, उसके बाद ये स्टॉक नीचे आ गया था। 2009 में फिर इसने जो हाई लगाया था वो 150 है। अब आप देख सकते हैं कि इसने जो हाई लगाया है 150 तोड़ने के बाद ये सीधा 345 पर एक महीने में आया है। और इसका जो पहला हाई हम देखें जो कि 2005 में इसने लगाया था तो ये था 750। तो जैसे इसके चार्ट बता रहे हैं ये स्टॉक 750 तक जाएगा। फिलहाल वर्ल्ड मार्केट में सॉफ्ट कमोडिटीज़ के स्टॉक अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये भी स्टॉक ऊपर जाने के अच्छे चांसेस हैं, आप इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। तो दोस्तों इसी सेक्टर का हम दूसरा स्टॉक देखेंगे जिसका नाम है praj industries. तो अगला चार्ट जो है वो हम praj industry का चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि 2021 में, मतलब इस साल में इन, इसके वॉल्यूम जो है वो काफ़ी अच्छे बनने शुरू हो गए हैं। अब चार्ट को देखें तो 2008 में इसने हाई लगाया था 275 का और अभी इसने ये हाई जो है वो ब्रेक कर दिया है और इसका मतलब ये बन रहा है कि इसके टारगेट भी काफ़ी ऊपर के बन सकते हैं, इसके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आने के चांसेस हैं। तो आप अगले एक साल तक इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। तो अब हम triveni के चार्ट्स भी चेक करेंगे। आप चार्ट पर देख सकते हैं कि पिछले 10 साल में ये स्टॉक जो है वो एक ही रेंज में घूम रहा है और दो दिन पहले इसने पिछले 10 साल का हाई जो है वो ब्रेक किया है और उसके ऊपर सस्टेन भी कर रहा है, मतलब 140 के ऊपर ये सस्टेन कर रहा है। अब अगर हम टारगेट का देखें तो इसके 200 से 220 तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में बन रहे हैं, मतलब अगले 3 से 6 महीने में ये 220 तक जाने के चांसेस है। और अगर आगे देखें तो इसके अगर रिजल्ट्स अच्छे आते हैं और ये इसके ऊपर सस्टेन करता है 220 के ऊपर, तो आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय कर सकते हैं।
और आप इस स्टॉक को डिलीवरी में भी होल्ड कर सकते हैं अगले तीन से छः महीने के लिए। इस स्टॉक की बैलेंस शीट भी अच्छी है और कंपनी का डेप्ट भी कम है, तो आप इस स्टॉक में इन्वेस्टेड रह सकते हैं। अब अगले स्टॉक के बारे में जानते हैं।
अब अगला चार्ट जो है वो eid parry का हम देखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि 2017 में जो हाई इसने लगाए थे वो 4 साल बाद ये ब्रेक कर रहा है। अब पिछले कुछ दिनों में आप इसका अगर वॉल्यूम देखें तो ये भी काफ़ी बढ़िया बन रहा है। पिछले 6 महीनों का वॉल्यूम अगर हम चेक करते हैं तो पिछले 10 साल में ये सबसे ज़्यादा का वॉल्यूम है। और जब तक शुगर सेक्टर और स्टील सेक्टर चल रहे हैं आप इस स्टॉक पर भी ध्यान दे सकते हैं, इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये video कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये video अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.